हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, है ना? आज मैं लेकर आई हूँ गोभी का पकौड़ा, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये फटाफट बनकर तैयार हो जाता है। और अभी गोभी का मौसम चल रहा है, हर जगह ये गोभी मिल जाता है, कहीं भी गांव हो या शहर, कहीं भी मिल जाता है। शहर में तो हमेशा मिलता है, लेकिन गांव में सीजनली मिलता है। तो चलिए आज हम लोग गोभी का पकौड़ा बनाते हैं। उससे पहले हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हम लोग गोभी का पकौड़ा। मैंने यहाँ पे गोभी ले लिया है, फ्रेश गोभी लिया है। तो चलिए इसे कट कर लेते हैं छोटे छोटे स्लाइसेस में। इसे ज़्यादा छोटा नहीं करेंगे, बस जिसकी इतनी कलियां हैं उसे कट कर लेंगे, जो ज़्यादा बड़ा लगेगा उसे कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने बिल्कुल इस तरह कट कर लिया है, मैंने सारे को कट कर लिया है। तो चलिए मैंने एक पैन में गर्म पानी रख दिया है और इसे उबाल लेते हैं नमक डालकर। तो चलिए गोभी को बॉईल कर लेते हैं अच्छे से। ये देखिए थोड़ा-थोड़ा गर्म हो गया है हमारा। तो इसे हम लोग ज़्यादा नहीं, पाँच मिनट तक उबालेंगे और ये ज़्यादा उबल जाएगा तो फिर ज़्यादा पक जाएगा और पकोड़े अच्छे नहीं बनेंगे। तो ये देखिए हमारा गोभी बिल्कुल अच्छे से उबल गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और ये बहुत अच्छे से बॉयल भी हो गया है। तो चलिए इसे पानी से निकाल लेते हैं और इसे साफ़ कर लेते हैं। चलिए पानी से निकाल लिया हमने और इसे ठंडा पानी से धो लेंगे। ये देखिए मैंने ठंडा पानी से धो लिया है इसे। और चलिए कितने अच्छे से गोभी हमारा बॉयल हो गया है। तो चलिए एक बाउल ले लेते हैं, उसमें हम लोग डालते हैं बेसन। मैंने यहाँ पे एक कटोरी बेसन लिया है। डालते हैं इसमें हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के हिसाब से आप लोग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कुटी हुई काली मिर्च, लाल मिर्च आप लोग तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और कटी हुई हरी मिर्ची। हम लोग थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर तैयार कर लेते हैं। थोड़ा-थोड़ा डालकर तैयार करेंगे, एक ही बार पानी डाल देंगे तो ये हमारा गाढ़ा हो जाएगा, नहीं तो पतला हो जाएगा। तो चलिए और थोड़ा सा पानी डालते हैं इसमें और इसे अच्छे से फेंट लेते हैं, बिल्कुल अच्छे से फेंट लेते हैं ताकि इसमें एक भी लंग्स ना रहे, गठान ना रहे। तो ये देखिए मैंने दिख, दिखा दे रही हूँ बैटर किस तरह होना चाहिए। ये देखिए बैटर बिल्कुल इस तरह होना चाहिए, मैंने स्मूथ में दिखाया बैटर को। तो चलिए बॉयल गोभी को डाल देते हैं बैटर में।
और इसे अच्छे से कोट कर लेते हैं स्पून की सहायता से। ये देखिए, हमारा गोभी बिल्कुल अच्छे से कोट हो गया है। तो चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं हम लोग। हमारा तेल गरम हो गया है, डालते हैं इसमें गोभी फ्राई होने के लिए। ये देखिए, मैंने गोभी डाल दिया है तेल में और इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर से पक भी जाए और कुरकुरी हो। गोभी के पकौड़े आप लोग चाहे तो सॉस के साथ खाएँ या फिर हरी चटनी, धनिया की चटनी तो बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं हम लोग चारों तरफ़ से पलट पलट कर। और ये देखिए हमारा फ्राई हो गया है तो इसे छन्नी के सहायता से निकाल लेते हैं। बिल्कुल अच्छे से निकाल लेते हैं हम लोग। ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो गया है। ये देखिए हमारा गोभी का पकौड़ा सारा फ्राई हो गया है। ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हुआ है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन। तो चलिए इसे चटनी के साथ सर्व कर देते हैं। तो ये गर्मा गर्म तैयार है हमारा गोभी का पकौड़ा। तो आप लोग भी बनाएँ और हमें कमेंट करके बताएँ आप लोग कैसा लगा। Bye friend.